हे एवरीवन, तो कैसे हैं आप सब? सो, मान लीजिए आपके अगेंस्ट एक केस फाइल हो चुका है और उसी के अकॉर्डिंग आप एक ट्रायल चलाया जा रहा है और आप वो केस हार जाते हैं, तो इस सिचुएशन में आप कोर्ट से ये कहते हैं कि मुझे retrial ग्रांट होना चाहिए, तो क्या कोर्ट आपको इस चीज़ के लिए अलाउ करेगा या नहीं? सो, आज का हमारा ये केस कुछ ऐसे ही एरियाज के बारे में बात करता है। हर एक चीज़ को ध्यान से समझेंगे, वीडियो पूरा देखिएगा। सबसे पहले इस केस का नाम जान लेते हैं, Nasib Singh versus state of Punjab 2021। सो ये केस लेटेस्ट होने के साथ साथ काफ़ी इंपॉर्टेंट केस भी हो जाता है, क्योंकि इस केस में retrial से रिलेटेड ऑनरेबल Supreme Court ने हमारे सामने काफ़ी चीज़ें यहाँ रखी हैं। सो, ये केस है किस बारे में, ये केस बात किन चीज़ों के बारे में करता है, ये भी यहाँ देख लेते हैं। आप देख सकते हैं ऑनरेबल Supreme Court ने इस केस में कुछ प्रिंसिपल्स फॉर्मुलेट किए हैं, कुछ प्रिंसिपल्स हमारे सामने रखे हैं जिसके अकॉर्डिंग कोर्ट के पास ये डिफरेंट कोर्ट्स के पास ये पावर है कि वो retrial ग्रांट कर सकता है किसी भी पर्सन को इन अ क्रिमिनल केस। लेकिन क्या retrial पाना इतना आसान है? चलिए जानते हैं। कुछ प्रिंसिपल्स ऑनरेबल Supreme Court ने इस केस में लेट डाउन किया जो हमारे लिए जानना काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। सबसे पहला प्रिंसिपल जो इस कंटेक्स्ट में निकल के आता है, जिसमें ऑनरेबल Supreme Court ये कहते हैं कि एक केस में retrial तभी दिया जाएगा, तभी डायरेक्ट होगा जब वो केस होगा एक्सेप्शनल केस। ऐसा नहीं है कि कल को कोई भी पर्सन मुंह उठा के चला गया, जी मैं तो अपने केस में हार गया तो मेरे केस को दोबारा retrial मिलना चाहिए, ऐसा यहाँ नहीं होगा। देखिए, अगर हर पर्सन retrial की मांग करने लगा तो कहीं ना कहीं यहाँ पे ओवरबर्डनिंग ऑफ केसेस हो जाएगी। मतलब एक ट्रायल तो हो चुका है, उसके ऊपर से दोबारा retrial की मांग अगर एक पर्सन करेगा तो ज्यादा काम कोर्ट्स के पास होगा। सो ऑनरेबल Supreme Court ये कहते हैं कि retrial डायरेक्ट होगा एक्सेप्शनल केस में। एक्सेप्शनल केसेस से यहाँ पे मतलब है कि कुछ केसेस ऐसे होते हैं जिसमें प्रीवियस ट्रायल में कुछ फैब्रिकेशंस के चलते, कुछ एडल्ट्रेशन के चलते, एडल्ट्रेशन मतलब किसी कॉम्प्रोमाइज के चलते उस केस का डिस्पोजल, उस केस की जजमेंट कहीं ना कहीं कॉम्प्रोमाइज हो जाती है। तो ऑनरेबल Supreme Court यही कहना चाहते हैं कि कुछ ऐसे एक्सेप्शनल केसेस में retrial ग्रांट हो सकता है जिससे यहाँ पे लोगों को न्याय मिल पाए और यहाँ मिसकैरेज ऑफ जस्टिस अवॉइड हो सके, मतलब जो अन्याय है उसे हम अवॉइड कर सकें, ये कहना है ऑनरेबल Supreme Court का। सो सेकंड प्रिंसिपल जो इस कंटेक्स्ट में निकल के आता है, जिसमें ऑनरेबल Supreme Court ये कहते हैं कि इन्वेस्टिगेशन का मेयर लैप्स, मतलब इन्वेस्टिगेशन का डिस्टर्बेंस ही कारण नहीं बनेगा ग्रांट फॉर retrial को लेके। मतलब अगर सिर्फ इन्वेस्टिगेशन ही डिस्टर्ब हो गई, इन्वेस्टिगेशन ही अगर कॉम्प्रोमाइज हो गई, तो वो ही सिर्फ काफ़ी नहीं है कि पार्टीज को retrial ग्रांट किया जाए। लेकिन अगर वो लैप्स बहुत ग्रेव हो जाता है या वो लैप्स कैरी करता है किसी भी तरीके का प्रेजुडिस जो कि हो सकता है पार्टीज के राइट्स को लेके, तब retrial ग्रांट हो सकता है। देखिए, अगर सिंपली इन्वेस्टिगेशन लैप्स हो जाती है तो उस सिचुएशन में retrial ग्रांट नहीं होगा, लेकिन अगर वो लैप्स ग्रेव हो जाता है इन नेचर या वो लैप्स कैरी करता है किसी भी तरीके का प्रेजुडिस। देखिए, प्रेजुडिस का सिंपल मीनिंग यहाँ पे होता है कि जब हम किसी दूसरे को बिना किसी वजह के अनलाइक करते हैं, नापसंद करते हैं, कोई वजह वहां पे शामिल नहीं होती, बस ऐसे ही हम किसी दूसरे पर्सन को पसंद नहीं करते, उस चीज का मतलब होता है प्रेजुडिस। और अगर किसी इन्वेस्टिगेशन में कोई लैप्स ऐसा मौजूद है जो लैप्स यहाँ कंटेन करता है प्रेजुडिस को, और अगर वो प्रेजुडिस पार्टीज के राइट्स में मौजूद है, तब यहाँ retrial डायरेक्ट हो सकता है उन पार्टीज को जिन पार्टीज के राइट्स में प्रेजुडिस इंक्लूड है और वो लैप्स किसी इन्वेस्टिगेशन में ग्रेव है। सो थर्ड प्रिंसिपल जो इस कंटेक्स्ट में निकल के आता है, जो आपके लिए जानना काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है। आप देख सकते हैं अगर कोई मैटर है जिसको retrial के लिए भेज दिया गया है, कोई केस है वो अप्रूव हो चुका है और उसे retrial के लिए भेज दिया गया है, तो उस मैटर के जो प्रीवियस ट्रायल के एविडेंसेस और रिकॉर्ड थे वो कंप्लीटली यहाँ वाइप्ड आउट हो जाएंगे, क्योंकि यहाँ पे नए सिरे से शुरुआत होगी, क्योंकि retrial यहाँ एग्जिस्टेंस में आ जाएगा। कहने का मतलब ये है कि जो भी मैटर्स retrial के लिए जाएंगे और उनके प्रीवियस ट्रायल से रिलेटेड जो भी चीजें यहाँ पे थी, जैसे कि एविडेंसेस हो गया, रिकॉर्ड हो गया, तो उन्हें कंप्लीटली वाइप्ड आउट कर दिया जाएगा, कंप्लीटली रिमूव कर दिया जाएगा because of retrial. Fourth principle जो ऑनरेबल Supreme Court यहाँ मेंशन करते हैं और जो एक तरह से बेस है इस retrial के कंटेक्स्ट को लेके, आप देख सकते हैं प्रेजेंस ऑफ प्रेजुडिस, जैसे कि मैंने आपको प्रेजुडिस का मीनिंग बताया था, और शॉर्डी इन्वेस्टिगेशन। शॉर्डी इन्वेस्टिगेशन मतलब होता है कॉम्प्रोमाइज्ड इन्वेस्टिगेशन या डिस्टर्ब्ड इन्वेस्टिगेशन। इन्वेस्टिगेशन में किसी भी तरीके का समझौता हो गया हो या इन्वेस्टिगेशन किसी वजह से डिस्टर्ब हो गई हो, इन दोनों चीजों का डिटर्मिनेशन होगा, इन दोनों चीजों का पता लगाया जाएगा एक पर्टिकुलर केस के फैक्ट्स और एविडेंसेस की थोरो रीडिंग करके। ऐसा नहीं होगा कि कल को कोई भी पर्सन मुंह उठा के कोर्ट ऑफ लॉ में चला जाता है और वो ये बोल देता है कि मेरे केस में तो प्रेजुडिस शामिल था और शॉर्डी इन्वेस्टिगेशन शामिल थी तो मुझे retrial ग्रांट होना चाहिए। ऐसा नहीं होगा। एक पर्टिकुलर केस के फैक्ट्स को और एविडेंसेस को थोरोली रीड किया जाएगा, उसके बाद ये डिटरमाइन किया जाएगा कि क्या सही में उस केस में प्रेजुडिस प्रेजेंट था या शॉर्डी इन्वेस्टिगेशन प्रेजेंट थी। ये काफी इंपॉर्टेंट प्रिंसिपल निकल के आता है इस कंटेक्स्ट को लेके। So fifth and one of the most important principle in this context जो कि ऑनरेबल Supreme Court यहाँ पे स्पेसिफाई करते हैं, ऑनरेबल Supreme Court यहाँ ये कहते हैं कि facial argument is not sufficient for retrial and miscarriage of justice. Honourable Supreme Court का सिंपली यहाँ ये कहना है कि फेशियल आर्ग्यूमेंट सफिशिएंट नहीं होगा retrial के लिए। एग्जाम्पल से समझाता हूँ, एक मान लीजिए कोई भी पर्सन कोर्ट में चला जाता है और वो ये कह देता है कि मेरे साथ तो अन्याय हुआ है, मुझे तो जस्टिस ढंग से मिली नहीं, तो मेरे केस को यहाँ पे retrial कर देना चाहिए। सो, यहाँ ऑनरेबल Supreme Court ये कहते हैं कि ये फेशियल आर्ग्यूमेंट सफिशिएंट नहीं होगा retrial के लिए। मतलब कोई भी पर्सन अगर कल को आगे कह दे कि मेरे साथ अन्याय हुआ है तो वो चीज सफिशिएंट नहीं होगी, सिर्फ उस चीज के बेसिस पे ही retrial यहाँ पे ग्रांट नहीं होगा। और ऑनरेबल Supreme Court ये चीज भी मेंशन करते हैं कि जो अपीलेंट कोर्ट है वो retrial तभी ग्रांट करेगा जब एक केस में सर्टेन रीजंस यहाँ दिए जाएंगे मिसकैरेज ऑफ जस्टिस के लिए।
मतलब एक केस में कुछ कारण ऐसे दिए जाएंगे जिसकी वजह से ये पता लगेगा कि सही में पार्टीज जो है केस की उनके साथ अन्याय हुआ है। वो रीजंस होने जरूरी हैं। ऐसा नहीं कि कोई भी कल को उठ के ये कह दे कि भाई मेरे साथ तो मिसकैरेज ऑफ जस्टिस हुआ है और मुझे retrial मिल जाना चाहिए। There should be specific reasons in the pursuance of miscarriage of justice, ये कहना था ऑनरेबल Supreme Court का। देखिए ये फिफ्थ फंडामेंटल प्रिंसिपल काफी इंपॉर्टेंट इसलिए भी हो जाता है क्योंकि यहाँ पे ये कुछ रीजन स्पेसिफाई करता है जो कि होंगे मिसकैरेज ऑफ जस्टिस से रिलेटेड। जो रीजन स्पेसिफाई करेंगे कि हाँ सही में पार्टीज के साथ मिसकैरेज ऑफ जस्टिस हुआ है और अगर मिसकैरेज ऑफ जस्टिस यहाँ हुआ है तो उन पार्टीज को ग्रांट किया जाएगा retrial. सो आज का ये जो केस हमने डिस्कस किया था ये काफी इंपॉर्टेंट इसलिए भी हो जाता है कि ऑनरेबल Supreme Court ने इस केस में कुछ प्रिंसिपल्स फॉर्मुलेट किया है जिसके बेसिस पे एक पार्टी retrial के लिए अप्लाई कर सकती है। सो मुझे उम्मीद है आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, जिस इन्फॉर्मेशन को आप यहाँ गैदर करने आए होंगे वो आपको मिली होगी। Have a great day.